रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध का रविवार को चौथा दिन है। रूस यूक्रेन की राजधानी कीव पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। कीव में जहां तक लोगों की नजर जा रही है, आग और धुएं का गुबार ही नजर आ रहा है। रूस के हमलों से यूक्रेन की राजधानी कीव दहल गई है। रूसी हमलों में अब तक सैकड़ों लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि हजारों लोग घायल बताए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि रूस तेजी से कीव की तरफ बढ़ रहा है और जल्द ही उस पर कब्जा कर सकता है। हालांकि यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की का कहना है कि कीव अभी भी यूक्रेन के नियंत्रण में है। मुसीबत की घड़ी में विश्व के कई देश यूक्रेन के साथ आए हैं। रूस के खिलाफ जंग लड़ने के लिए विश्व के कई देशों ने यूक्रेन को आर्थिक मदद और हथियार भेजे हैं। अमेरिका, ब्रिटेन सहित 28 देश इस बात पर सहमत हो गए हैं कि यूक्रेन को और अत्याधुनिक हथियार भेजे जाएं। इसके साथ ही मेडिकल सप्लाई और अन्य मिलिट्री संसाधन देने का भी वादा किया गया है।